हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका electrical friend यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, Uttar Pradesh metro rail corporation limited यानी कि यूपीएमआरसी यूपीएमआरसी की तरफ से junior engineer and assistant manager की नई वैकेंसी का फुल नोटिफिकेशन रिलीज़ कर दिया गया है। ऑल इंडिया वैकेंसी है ये, तो बहुत ही अच्छी है अपडेट आप सभी लोगों के लिए। दोस्तों देखिए, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इसका एडवर्टीजमेंट नंबर दिया गया है और नोटिफिकेशन दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं दिया गया है, ठीक है। इसका जो फॉर्म ऑनलाइन स्टार्ट होगा वो है एक नवंबर 2022 से इसका फॉर्म स्टार्ट होगा ऑनलाइन करने के लिए और 30 नवंबर इस फॉर्म की लास्ट डेट है, ठीक है। और आपको बता दूं कि इन्होंने एडमिट कार्ड की डेट और एग्ज़ाम की टेंटेटिव डेट भी दे रखा है। एडमिट कार्ड डाउनलोड करने की डेट है यहाँ पे 15 दिसंबर 2022 एडमिट कार्ड जारी कर दिए जाएंगे और जिसके जो टेंटेटिव एग्ज़ाम डेट है, रिटन टेस्ट जो आपका होगा सीबीटी, वो है 2 और 3 जनवरी 2023, ठीक है। ये दोस्तों जो एग्ज़ाम की डेट है ये फाइनल डेट नहीं ना, ये टेंटेटिव डेट है, ये आगे पीछे भी हो सकती है, ठीक है, अभी टेंटेटिव डेट है। तो ये आप सभी लोगों के लिए बहुत ही अच्छी अपडेट है, गुड न्यूज़ है। तो वीडियो में आप लोग लास्ट तक बने रहेंगे, मैं आपको ए टू जेड इन्फॉर्मेशन में देने वाला हूँ। आप चैनल पे पहली बार विजिट किए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, वीडियो को पसंद आने के आप एक लाइक कर सकते हैं। नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल पर लिंक मिल जाएगा, वहीं आपको इस पीडीएफ को वहाँ शेयर कर दूंगा, आप पीडीएफ वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो में आगे बात कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे आपकी जो वैकेंसी है, सबसे पहले आप देख लीजिए, यहाँ पे बता दूँ आपको diploma and degree B B tech सभी लोग यहाँ पे एलिजिबल हैं फॉर्म को अप्लाई करने के लिए, ठीक है। देखिए यहाँ पे जो असिस्टेंट मैनेजर सिविल के लिए पोस्ट है, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, टोटल यहाँ पे सिक्सटीन सोलह पोस्ट है। पचास हज़ार से लेकर के एक लाख साठ हज़ार तक यहाँ पे आपका सैलरी रहने वाली है। इक्कीस से अट्ठाईस साल यहाँ पे एज लिमिट मांगा गया है। यहाँ पे एग्जीक्यूटिव टेक टेक्निकल की आपकी पोस्ट होगी, ठीक है, सिविल के लिए। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मेडिकल स्टैंडर्ड आपका जो होगा वो भी है, सब कुछ यहाँ पे दिया गया है। फिर यहाँ पे ई टू नेम से पोस्ट यहाँ पे है, असिस्टेंट मैनेजर आपके इलेक्ट्रिकल के लिए पोस्ट है। इसमें आपके B E B tech electrical electronics electronics communication वाले कैंडिडेट्स में अप्लाई कर सकते हैं। इक्कीस से अट्ठाईस यहाँ पे एज मांगा गया है। इसमें टोटल आठ पोस्ट है। यहाँ भी सैलरी सेम है, पचास से एक लाख साठ हज़ार तक, ठीक है। आगे दोस्तों बढ़ते हैं, तीन नंबर पोस्ट है असिस्टेंट मैनेजर एस की पोस्ट होगी। यहाँ पे भी आप जो है पांच टोटल पोस्ट है। यहाँ पे B E B tech electronics electronics communication वाले यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ पे इक्कीस से अट्ठाईस यहाँ पे भी एज रखा गया है। यहाँ पे मिनिमम परसेंटेज वहाँ पर सिक्सटी परसेंट यहाँ पे होना चाहिए, ठीक है। ये बात हो गई आपके आगे। यहाँ पर असिस्टेंट मैनेजर की पोस्ट आपकी अकाउंटेंट की है, अकाउंट्स की है। यहाँ पे एक पोस्ट है जो कि यहाँ पे मांगा गया है सीए, काफ़ी लंबी यहाँ पे डिग्री मांगी गई है, इक्कीस से अट्ठाईस यहाँ पे मांगा गया है। और आगे यहाँ पे दोस्तों हम बढ़ते हैं, जो हमारी पोस्ट आती है नॉन एग्जीक्यूटिव कैटेगरी की पोस्ट है, वो हमारी एग्जीक्यूटिव कैटेगरी की थी। यहाँ पे जो फर्स्ट पोस्ट है जूनियर इंजीनियर की, ठीक है, एनी वन है यहाँ पे जूनियर इंजीनियर, यहाँ पे सिविल की होगी, यहाँ से तैंतीस हज़ार से लेकर के सड़सठ हज़ार तीन सौ आपकी सैलरी होगी। टोटल यहाँ पे तैंतालीस पोस्ट है। तीन साल का आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए सिविल इंजीनियरिंग से आपके पास, यानी कि जनरल ईडब्ल्यूएस और ओबीसी वाले साठ परसेंट मार्क है तो अप्लाई कर सकते हैं, और एससी एसटी वाले के पास पचास परसेंट मार्क है वो अप्लाई कर सकते हैं डिप्लोमा में, ठीक है, सिविल इंजीनियरिंग से। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आती है जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल की एनी टू जो पोस्ट है, यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे फोर्टी नाइन टोटल पोस्ट है। इसमें आपका तैंतीस हज़ार से सड़सठ हज़ार तीन सौ तक आपको यहाँ पे सैलरी होगी। तीन साल का आपको यहाँ पे डिप्लोमा मांगा गया है। इलेक्ट्रिकल और इंजीनियरिंग और इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में आपका मांगा गया है। यहाँ पे भी आपका सेम वही क्राइटेरिया है, इसमें ब्रांच चेंज होगी, सिर्फ यहाँ पे ब्रांच इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स होगी, ठीक है। यहाँ पे आपकी इक्कीस से अट्ठाईस यहाँ पे एज मांगा गया है, और यहाँ पे जो आपका मेडिकल होगा वो ए थ्री लेवल का आपका मेडिकल कराया जाएगा। मेडिकल आप सभी को पता है कि बहुत ही अच्छा खासा, बहुत ही बढ़िया मेडिकल होता है इसमें, तो आप लोग बहुत ही फिट होना चाहिए, I S O बिल्कुल फिट होने चाहिए, ठीक है। ए टू ए थ्री लेवल का यहाँ पे मेडिकल होता है। मेडिकल में मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया था दो हज़ार इक्कीस में, अगर आपने देखा होगा, नहीं देखा होगा वो आप सर्च करके देख भी सकते हैं, ठीक है। और मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा वीडियो को। और यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे फोर्टी नाइन पोस्ट है, और यहाँ पे भी वही सेम क्राइटेरिया है कि जनरल ओबीसी और आपका ईडब्ल्यूएस के लिए सिक्सटी परसेंट मार्क और एस सी एस टी के लिए फिफ्टी परसेंट मार्क यहाँ पे होना चाहिए। आगे यहाँ बढ़ते हैं, जूनियर इंजीनियर एस एन टी की यहाँ पे सेम वही है, तैंतीस हज़ार सड़सठ हज़ार आपका वेतन होगा। तीन साल का आपका diploma electronics electronics engineering communication में आपको होना चाहिए। यहाँ पे इक्कीस से अट्ठाईस है, ए थ्री का मेडिकल होगा। यहाँ पे सत्तर टोटल पोस्ट है। फिर आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे असिस्टेंट अकाउंट असिस्टेंट की पोस्ट होगी। यहाँ पे आपका ओबीसी के लिए यहाँ पे एक ही पोस्ट है, एसटी के लिए एक पोस्ट है। इसमें बीकॉम आ गया है, या आपके पास बीकॉम तीन साल का आपका होना चाहिए, सिक्सटी परसेंट मार्क आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। फिर यहाँ पे एचआर की पोस्ट है, इसमें भी आप देख सकते हैं जो जिनके पास है वो अप्लाई कर सकते हैं। फोर यहाँ पे ग्रेजुएशन आ गया है, इक्कीस से अट्ठाईस यहाँ गया। साथ साथ दोस्तों आपको एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा, जैसे एस सी एस टी का पाँच साल का, ओबीसी का तीन साल का एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। एज रिलैक्सेशन सिर्फ यूपी के कैंडिडेट को ही मिलेगा, ठीक है। का जो फ़ायदा है वो सिर्फ यूपी के कैंडिडेट को ही मिलेगा, अदर जो स्टेट के कैंडिडेट हैं उनको वो जनरल कैटेगरी में अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि ऑल इंडिया वैकेंसी है, सभी कैंडिडेट जो है ऑल स्टेट कैंडिडेट्स में अप्लाई कर सकते हैं जनरल कैटेगरी में। बाकी यूपी वालों को तो यहाँ पे रिलैक्सेशन जो आपका रिजर्वेशन भी उनको मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, क्वालिफिकेशन के बारे में यहाँ पे दोस्तों दिया, मैंने आपको पहले बता दिया कि आपको यहाँ पे सिक्सटी परसेंट यहाँ पे आपका ओबीसी और आपका ईडब्ल्यूएस जनरल का होना चाहिए, और एस सी एस टी के यहाँ पे फिफ्टी परसेंट मार्क होना चाहिए। यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस की बात कर लेते हैं, जो असिस्टेंट मैनेजर की पोस्ट है, यहाँ पे आपका जो एक आपका दो, दो टेस्ट होंगे, इसमें आपका रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद यहाँ पे डीवी कराया जाएगा, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपका मेडिकल तो होना ही है। मेडिकल बहुत ही अच्छा खासा मेडिकल काफ़ी स्ट्रिक्टली होता है, आप ध्यान दीजिएगा। फिर यहाँ पे आपका सब सभी पोस्ट में होगा वही होगा। फिर यहाँ पे अगर थर्ड बात करते हैं जूनियर इंजीनियर की में, इसमें भी आपका जो है जो मेडिकल होगा दोस्तों, यहाँ पे आपका ए थ्री लेवल का इसमें मेडिकल होगा जूनियर इंजीनियर वालों में। इसमें आपका रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद आपका यहाँ पे डीवी होगा, देन आपका मेडिकल हो जाएगा, ठीक है। ये प्रोसेस हो गया आपका तीनों पोस्ट में बात मैंने बात कर लिया यहाँ पे। आगे यहाँ पे हम बढ़ते हैं, मेडिकल एग्जामिनेशन के बारे में दिया गया है। बाकी जब इसको आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मैंने दिया, आप वहाँ पे क्लिक करके आप पीडीएफ डाउनलोड कीजिएगा, आप इसको अच्छे से रीड कर सकते हैं। ये आपको ऑफिशियल वेबसाइट का देख पा रहे हैं दोस्तों, ये इसका लिंक दिया गया है और बाकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसको आप जाके वहाँ से देख सकते हैं। यहाँ पर अगर हम क्वेश्चन की बात करें, देखिए यहाँ पे there will be total 140 question, यानी 140 क्वेश्चन यहाँ पे आपके पूछे जाएंगे ई वन और ई ई फोर जो आपकी पोस्टें हैं। और यहाँ पे अगर बात करते हैं आपका दो घंटे का पेपर होगा, वन बाई थर्ड यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग होगी, ठीक है। हिंदी एंड इंग्लिश दोनों में आपको पेपर यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। तो ये आप लोग ध्यान दीजिएगा। आगे यहाँ पे हम चलते हैं, सीबीटी ही टेस्ट होगा, है ना, सीबीटी ही आपका टेस्ट होगा यहाँ पे। और आगे यहाँ पे देखिए दिया गया है, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। यहाँ पे जो आपका एग्जामिनेशन सेंटर होंगे दोस्तों, वो आपको आपके यहाँ पे देख पा दिया गया है। मैं इसको अंडरलाइन कर देता हूँ। ये देखिए, ये आपके सभी सेंटर जो लखनऊ, कानपुर, आगरा, प्रयागराज, वाराणसी, गोरखपुर, मेरठ, झांसी, बरेली, गौतम बुद्ध नगर, यानी कि नोएडा, ग्रेटर नोएडा, गाजियाबाद, अलीगढ़, मुरादाबाद, मथुरा, मुजफ्फरनगर में आपका जो है सेंटर बनाया जाएगा। सभी सेंटर यूपी में होंगे। इन जो मैंने डिस्ट्रिक्ट का नाम बताया लिखा गया है, इसी में आपको सेंटर रहेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं जो आपका ट्रेनिंग कॉस्ट है वो भी दिया गया है, चौरानवे हज़ार चार सौ रुपये आपका एग्जीक्यूटिव पोस्ट के लिए है, और जो आपको नॉन एग्जीक्यूटिव के लिए पैंतीस हज़ार चार सौ, ठीक है। ये चीज़ें हैं, ट्रेनिंग कॉस्ट है। ये बॉन्ड होता है जो कि आपको भरना होता है, वो रिफंड हो जाएगा। फिर यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, आगे यहाँ पे देखेंगे तीन हज़ार तीन लाख का भी बॉन्ड है, फिर यहाँ पे एक लाख पंद्रह हज़ार का भी यहाँ पे नॉन एग्जीक्यूटिव का बॉन्ड है, ठीक है। ये तीनों साल का, तीन साल का आपका यहाँ पे बॉन्ड होगा, ठीक है। तो यहाँ पे और जो रिलैक्सेशन बारे में दिया गया है और कुछ यहाँ पे खास नहीं ना कैसे आपको अप्लाई करनी है। बाकी जब स्टार्ट होगा अप्लाई करने के लिए मैं आपको फिर से अपडेट दे दूंगा। और वीडियो को दोस्तों पसंद आने पर आप इसको लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे पहली बार वीडियो को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और इस पीडीएफ को आप चाहते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक क्लिक करके आप वीडियो को प्राप्त कर सकते हैं। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। Thank for watching this video.